नमस्कार आपके स्वास्त को लेकर लगातार हम डॉक्टर से सलाह लेते रहते हैं आप लोगों को हमेशा अपनी सेहत की चिंता बनी रहती है लेकिन कई मौकों पर ऐसा होता है कि आप अपनी सेहत का ख्याल नहीं रख पाते हैं आधुनिक दौर में बदलते लाइफिस्टाइ खान पान और पॉल्यूशन कई बिमारियों का कारण बन रहा है नमस्कार मैं हूँ योगेश भट और आप देख रहें न्यूज्टूडे नेटवर्क का खास प्रोग्राम हेल्थी टिप्स हेल्थी टिप्स में हम एक्सबट से बात कर बिमारी का कारण और निवारन जानते हैं आज इस एपिसोड में हम बात करने वाले हैं बीपी यानि ब्लड प्रेशर की जान आप घर में बैठे कैसे कर सकते हैं इससे पहले हमने आपको बताया था कि सुगर की जान घर पर मसीनों द्वारा कैसे करते हैं अगर आपने वह वीडियो नहीं देखा तो आप हमारे ड बीपी का मरीज डॉक्टर के पास चेंबर में जाता है तो उसे बीपी नापने में घवराड सी मैसुस होती है जिसकी वजह से कभी गलती से उसका बीपी हाई निकल जाता है तो कभी बीपी अचान अबलो हो जाता है तो आईए जानते हैं हलदवानी के वरिष्ट फिजिसियन डॉक्टर केडिया से उन्होंने बताया कि बीपी नापने का सही तरीका आप ABPM यानि एमबुलेटरी बीपी मसीन से कैसे आसानी से काउंट कर सकते हैं 24 गंटे में लगा थार बीपी नापने की मशीन इसको हम ABPM कहते हैं इंगलिश में एमबुलेटरी बीपी मॉनिटरी मशीन कहते हैं इस मशीन के द्वारा हम 24 गंटे में लगा था बीपी और कंप्यूटर के द्वारा इसकी सारी रिपोर्ट प्राप कर सकते हैं इस मशीन की और शक्ता क्यों हुई ये बात हमको बहुत जरूरी समझनी चाहिए सबसे सबसे पहली बात सबसे सिंपिल सी बात आती है अगर मरीज डॉक्टर के चेंबर में जाता है तो कभी के भी उसका बीपी नॉर्मल होते हुए भी बीपी उसका बढ़ा हुआ निकलता है इस चीज को हम लोग सेंटिविक भाषा में वाइट कोट हाइपर टेंशन कहते है मतलब यह हुआ कि सिंपिल सी भाषा में सारह सी भाषा में जब मरीज डॉक्टर के चेंबर में जाता है तो अनाया ऐसी उसकी दिमाग में कुछ चिंतायां सी होती होंगी और होती ही है कि वो नापने में बीपी उसका बढ़ा हुआ निकलता है तो यह वाइट कोट हाइपर कि मरीज का बीपी बढ़ा हुआ है लेकिन डॉक्टर के चेंबर में वो नॉर्मल आता है इसको हम लोग मास्क हाइपर टेंशन कहते हैं इसके अलावा नॉर्मल आदमी का ब्लेट पेशर जो होता है रात के समय दस से पंदरा परसेंट तक कम होना चाहिए इसको हम लोग अगर बीपी दस से बीस परसेंट सोते समय नहीं कम हो रहा है तो इसका मतलब है उसका बीपी आगे चलके नुक्सान दे रहेगा शरीर में और वो हार्ट अटेक के कारणों वह अन्य कारणों को जन्म देने के लिए बिल्कुल तयार है एक सबसे बड़ी चीज होते है कि अक इसको कहते है मौडिनग सर्च की बीपी मौर्निग स्रजा इप बीपी जया कि सुबह सुबह आदमी का बढ़ना नहीं चाहिए कुछ लोगों में चिनको प्लेट पे텐शर की शुक्यायत होने इसा हो सकता है lorsque उनको सुबह और सुबह बढ़ गया हो और उनको किसी वज़े से हांटरे के त्यादी हुआ हो तो ये सब कम्यों को दूर करने के लिए हमारे विज्ञानिकों ने ये एंबुलेटरी बीपी मॉनिटरिंग मशीन को समाज में लाए हैं ये मशीन वैसे तो महंगी है लेकिन लगवाने का लगवाने का खर्चा मैं यहां पे सिर्फ 500 रुपए ल जरूर करवाना चाहता हूं और इसकी तूट फूट की अन्य चीज़ों के लिए मैं इसको एक तरीके के जमानत के तौर पर रखना चाहता हूं उसको तुरुन जाच होने के बाद वापस कर दी जाएगी और शुगर के बारे में जो बताना चाहता था हम ये शुगर की मशी पाद महीं है ये सिछ फ हम पैसट सो रुपए की मशीन होती है इसमें पांस या रुपए का जो हमारा जो ब्याः जो पैस लगता है या watts पैस और इसमें पैसर सो रुपए में महजार उप3 मातर उसको मरीज को तुरू तो नॉष को एक उसको वापस करदेता में बने शुरू करें आज के समय में हार्ड एटेक के मामले भी लगातार बढ़ते जा रहे हैं अक्सर वीपी और सुगर एक दूसरे से जुड़े हुए मर्ज हैं इन दोनों विमारियों के एक साथ होने पर डॉक्टर बताते हैं कि अगर सही से जास नहीं हो पाती है तो हार् बढ़ा के साथह परिणालीजे की उस को जो सम्वावना है 60-50% होने की संभावना बर जाती है और संभावना ही नहीं भडती है सबसें खतरनाक बात है समाज में ये चीजें बतानी बहुत जुरुरी है शुगर में जो होता है इसमें दर्ध रही नहीं होता है साथ स सी पर हार्ट्रेक का हो जाना और शरीर में पसीना नहीं होना सिर्फ आदमे को थोड़ी से बेचेनी सी होती है जिसकी जानकारी एक स्वैम डॉक्टर को भी शैद न हो पाए इसलिए शुगर के रहते हार्ट्रेक होने में जान का खत्रा बहुत ज्यादा बढ़ने की संभावना है इ आपने जान ही लिया होगा कि डॉक्टर केडिया दौरा बताई गई एमबुलेटरी बीपी मसीन कितनी कारगर साबित है और आप घर बेटे बीपी की जान्च आसानी से कैसे कर सकते हैं और ब्लेड प्रेसर की समस्या बढ़ने से पहले बस सकते हैं अगर आपको हमारी ये व अबस्त रहें नमस्कार दोस्तो हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा अगर आप इसको यूटूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए अगर आप फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को लाइक करिए और हमारे पेज को फॉलू करें नमस्कार